नमस्कार, success speaks में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं तेजस्वी चंडोक नैयर। हमारा ये कार्यक्रम जो कि एक प्रयास है आपको उन व्यक्तित्वों से रूबरू कराने का जिन्होंने सफलता के शिखर पर अपना परचम लहराया है। और आज हमारे इस खास कार्यक्रम में हमारे खास मेहमान हैं Abhishek Saini, जिन्होंने भारतीय सिविल सेवा परीक्षा 2015 में 744वीं रैंक प्राप्त की। आपका बहुत बहुत स्वागत है अभिषेक।
Thank thank
और अभिषेक से हम जानेंगे इनके बारे में, इनके अनुभवों के बारे में, कैसे इस मुकाम तक पहुँचे। और इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ हैं हमारे मार्गदर्शक भी श्री ak mishra, जो कि आगे हमारा मार्गदर्शन करेंगे और हमें बताएंगे वो सफलता का मूल मंत्र कि कैसे आप उस ऊंचाई तक पहुंच सकें। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारे इस खास कार्यक्रम की। और आपको ये भी बता दें कि देश भर से आए हमारे साथ छात्र भी हैं जो कि सफलता के इस मंत्र को जानना चाहते हैं। तो अभिषेक, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, अगर आपकी इतनी बड़ी और इतनी लंबी जर्नी की बात करूँ तो पहले तो बहुत सारी बधाई आपको इसके लिए कि आपने ये मुकाम हासिल किया।
शुक्रिया।
बहुत कम लोग होते हैं जो कि इतनी मेहनत के बाद और परिश्रम के बाद यहाँ पर पहुँच सकें। तो अभिषेक, कहाँ से शुरुआत हुई, कब मन में आया कि मुझे सिविल सर्विसेज का ये जो एग्ज़ाम है क्लियर करना है और देश की सेवा के लिए आगे बढ़ना है? कब कब ये मन में विचार आया आपके?
मैम, जब मैं ग्यारहवीं कक्षा में था तो अ, उसी समय से अ, मेरे फादर ने भी मुझे बोला और मेरा खुद का भी ये बहुत मन था कि देश के लिए मुझे कुछ अच्छा काम करना है। और तब मुझे उस समय इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के बारे में जो है थोड़ा थोड़ा अपने दोस्तों से, कुछ बड़े लोगों से सबसे सुनने को मिला, तो मुझे लगा कि डेफिनेटली मुझे इसकी तैयारी करनी चाहिए।
वैसे अपने दर्शकों को मैं ये बताना चाहती हूँ और ज़ाहिर तौर पे सर आपको भी ये जान के बहुत ही इस बात को जान के बड़ी उत्सुकता पैदा होगी कि अभिषेक ने सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम तो क्लियर किया ही, लेकिन ये डॉक्टर हैं, एम्स से डॉक्टर हैं, एमबीबीएस की डिग्री प्राप्त कर चुके हैं और उसके बाद आपने सिविल सर्विसेज में जाने की सोची। मतलब पहले साढ़े पाँच साल का वो परिश्रम और उसके बाद फिर आगे का ये सफ़र।
जी मैम, अ, मेरा मैम शुरू से इंटरेस्ट था मेडिकल सब्जेक्ट्स में। तो जब मैंने इलेवेंथ के टाइम पर जब मैंने सब्जेक्ट्स चूज़ किए तो मैंने मेडिकल जो है उनको चूज़ किया और उसके बाद भगवान की कृपा से और मेरे खुद की मेहनत से मुझे एम्स में फोर्टीन्थ रैंक पहले प्राप्त हुआ 2008 में और फिर मैंने एम्स में एडमिशन लिया और एमबीबीएस किया और साथ साथ मैं सिविल सर्विसेज के लिए भी थोड़ी थोड़ी तैयारी उस समय करता था और फिर फाइनल ईयर से मैंने तैयारी जो है वो पूरे स्वरूप से शुरू कर दी।
अभिषेक, बहुत सारे नौजवान हमारे देश के, आज की जनरेशन के बहुत सारे बच्चे आपको देख रहे हैं अभी नेशनल टेलीविज़न पर।
वो आपसे ये ज़रूर जानना चाहते हैं कि इतनी हिम्मत कहाँ से मिलती है इतना पढ़ने के लिए।
मैम तो अगर डिटर्मिनेशन हो मन में, कुछ करने की इच्छा हो तो डेफिनेटली अंदर से अपने आप एक एनर्जी मिलती है इंसान को कि वो इतनी परिश्रम कर कर सकता है।
लेकिन आ, बहुत सारे अगर आज के चलन की बात करें, कई सारे इंजीनियर्स हैं जो कि इंजीनियरिंग करने के बाद, बीटेक करने के बाद एमबीए में जाते हैं। आप डॉक्टर बने पहले, साढ़े पाँच साल इतनी पढ़ाई की, फिर अब आपने सिविल सर्विसेज, स्ट्रीम्स चेंज हो जाती हैं पूरी तरह से। आ, लेकिन आ, क्या कोई बेनिफिट आप देखते हो, आपका जो बैकग्राउंड रहा एज अ डॉक्टर, जो आपने पढ़ाई की और उसके बाद अब आप आगे सिविल सर्विसेज में आए, इतना बड़ा आप शिफ्ट लेते हो, इट्स अ पैराडाइम शिफ्ट, तो उसके बाद इसके फ़ायदे क्या रहते हैं?
मैम डेफिनेटली जो मेरा मेडिकल बैकग्राउंड है एज अ डॉक्टर, क्योंकि मैंने हमेशा मरीज़ों से डील किया है, जो लोग दुविधा में हैं, जो लोग बीमार हैं उनसे डील किया है, तो उससे मुझे एक एक कंपैशन है लोगों के प्रति कि उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, और जो लोग अपनी किसी प्रॉब्लम के साथ आए हैं, जो मदद चाहते हैं, तो वो चीज़ मुझे मेरे मेडिकल प्रोफेशन ने मुझे सिखाई है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रशासनिक सेवा में भी वही मेरी जो क्वालिटी है वो मुझे मदद करेगी कि मैं लोगों की इसमें पूरे तरीके से हेल्प कर सकूँ।
मतलब अभिषेक पहले भी लोक सेवा से ही जुड़े रहे और अब आगे भी आप लोक सेवा से ही जुड़े रहोगे।
जी।
आ, कोई ऐसा इंसिडेंट लाइफ का, कोई ऐसी घटना घटी जहां आपको लगा कि हाँ अब मुझे ये करना चाहिए?
मैम अगर मैं बात करूँ मेरी एमबीबीएस की इंटर्नशिप के दौरान, हम रूरल पोस्टिंग होती है जहाँ पे हमें गांव में तीन महीने के लिए रहना होता है, तो वहाँ पर मैंने देखा कि कुछ पेशेंट्स जो हैं वो इतने गरीब हैं और इतनी दुविधा में हैं, बीमार हैं कि उनसे प्राइवेट इलाज तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते वो, तो इसलिए सरकारी जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो अस्पताल है, वही उनके लिए एक फरिश्ते समान है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ही, और डॉक्टर को तो वो भगवान का रूप मानते थे। तो उस मदद में लेकिन अभी भी काफ़ी सारी कमियां मुझे देखने में आई, और जो कि मुझे लगा कि जो मैं प्रशासनिक सेवा में आकर उनको कहीं बेहतर कर सकता हूं, क्योंकि शायद वो एक डॉक्टर के दायरे से कहीं बाहर हैं, क्योंकि हमें एज डॉक्टर तो सिर्फ मरीज़ों को देखने की ही जो है उससे फुर्सत नहीं मिल पाती। तो जो बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि दवाइयाँ उपलब्ध कराना, कई बार दवाइयाँ ख़त्म हो जाती थी, मरीज़ इतने होते थे, पेशेंट लोड इतना होता था कि दवाइयाँ ख़त्म हो जाती थी, तो इसलिए वो सब चीज़ें जो हैं वो एक प्रशासनिक सेवा में करने के बाद हमें ज़्यादा फ़ायदा होगा।
और ये फ़ायदा अब हमें यहाँ पे भी दिखता है सर, जहाँ पे आप देखते हैं कि साइंस स्टूडेंट हैं, डॉक्टर बने और उसके बाद अब ये सिविल सर्विसेज में जा रहे हैं, so we'll be having a sensitive bureaucrat और officer who will be looking forward to his territory और wherever he is placed.
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि एक तो UPSC का जो एग्ज़ाम है सिविल सर्विसेज का, ये इस, इसीलिए इसमें हर फील्ड के लोगों को इनवाइट किया जाता है। क्या कि वो इंजीनियर है, डॉक्टर है, कोई भी बैकग्राउंड हो, वो कोई लिमिटेशन नहीं कि इसी बैकग्राउंड से तो अब कौन होगा। एक सिंपल ग्रेजुएट कोई सी भी डिसिप्लिन में हो तो उनको इनवाइट किया जाता है कि एग्ज़ाम दीजिए, ताकि एक हेट्रोजीनियस ग्रुप हो सिविल सर्विसेज के अंदर में और अलग अलग फील्ड के लोग आएँ और उसको करें।
बिल्कुल। अब ऐसे में अभिषेक, इन डेप्थ नॉलेज और किसी भी सब्जेक्ट में रम जाना, मुझे लगता है ये प्रायोरिटी होती है आपके लिए, ताकि आप अपने रिटन एग्ज़ाम में बहुत अच्छा प्रिपेयर करें और अच्छे से उसको एक्सेल भी करें पेपर को। तो कितनी तैयारी लगती थी, कितने घंटे पढ़ाई की आपने जहाँ तक सिविल सर्विसेज को क्रैक करने की बात है?
हाँ, मैम मैं रेगुलरली न्यूज़पेपर्स पढ़ा करता था डेली, और अपने कॉलेज के दौरान भी मैं न्यूज़पेपर्स तो रोज़ का मैंने एक अपनी आदत बना ली थी जिससे मैं डेली उसको एटलीस्ट आधा से एक घंटा पढ़ता था।
हम्म।
और जब फाइनली मैंने प्रिपरेशन पूरे तरीके से शुरू की तो मैं करीबन छः घंटे दिन में प्रिपरेशन को पूरा टाइम देता था, जिसमें मुझे लगता है कि समय से ज़्यादा ज़रूरी है कि कंसंट्रेट करके हम पूरा ध्यान लगाकर उसमें मन लगाकर अगर हम पढ़ें तो मुझे लगता है पाँच से छः घंटे भी अगर कोई दिन में पढ़ता है तो वो दस घंटे ऐसे बिताए हुए जिसमें आप फ़ोन भी चेक कर रहे हैं और जिसमें आप इंटरनेट पर जा रहे हैं या दोस्तों से बात कर रहे हैं, तो वो कहीं बेहतर है उससे।
हम्म, तो फोकस रहना ज़रूरी है। आप बच्चों को क्या बताएंगे जब हम बात कर रहे हैं अभिषेक से तो बता रहे हैं कि छः घंटा, लेकिन लगन से पढ़ना वो छः घंटा दस घंटे के बराबर है। क्या एक अहम चीज़ रहती है जिसको बच्चों को ध्यान में रखना चाहिए अपनी प्रिपरेशन के लिए?
देखिए, घंटे की जो गिनती है ना वो ज़्यादा मायने नहीं रखता।
मायने नहीं।
नॉर्मली एक स्टूडेंट के मन में या कई बार कहीं पढ़ लेते हैं, किसी ने कुछ अपनी अतिशयोक्ति कर दी कि कोई चौदह घंटे पढ़ता है तो ias बनता है, पंद्रह घंटा, ऐसा कुछ नहीं, ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं होता।
हाँ।
और यदि लोग कोई कर भी रहे हैं तो उनके अंदर वो एफिशिएंसी नहीं रहेगी दिमाग में इतने घंटे लगातार।
हम्म।
पढ़ाई का एक तरीका है कि कितनी कॉन्सेंट्रेट कर करके पढ़ रहे हैं, और इस एग्जामिनेशन का जो बेसिक रूल है कि पढ़ना, सोचना और लिखना, ये तीनों का जब तक कॉम्बिनेशन नहीं होगा, फाइन ट्यूनिंग नहीं होगी कि जिसने पढ़ाई की, पढ़ने के बाद उसको सोचने का टाइम यदि नहीं है और उसके बाद लिखने का टाइम नहीं है, तो फिर वो एफिशिएंसी नहीं आएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड चीज़ें हैं, इसमें काफ़ी एम्पैथी चाहिए कैंडिडेट के अंदर में, तो अपने ओपिनियन डेवलप करना होता है, एक कनेक्ट करना होता है, एक, और इतना मल्टीपल सब्जेक्ट की पढ़ाई करनी होती है कि सारे सब्जेक्ट के बीच में उसके उसके साथ अपने एक जो थिंकिंग है उसको एक डेवलप करना होता है।
हम्म। हम्म।
तो इम्पॉर्टेंट ये है कि एक एक एवरेज सिक्स टू एट आवर्स की स्टडी तो चाहिए होगा, क्योंकि सिलेबस का नेचर ऐसा है कि उसे कम में कंप्लीट नहीं हो पाएगा, लेकिन depending ranging in the capacity six to ten hours depending कि कितने दिन एग्जाम के रह गए हैं, यदि एक एवरेज एट आवर्स की स्टडी भी एक कैंडिडेट लगातार करता है तो वो अपने दस महीने के अंदर में एक तैयारी को बहुत एक अच्छे लेवल पे ला सकता है, अच्छी डेवलपमेंट हो सकती है। एक सही डायरेक्शन चाहिए होता है, एक सही अप्रोच चाहिए होता है, सिलेबस के ऊपर में एक अच्छी पकड़ होनी चाहिए कि जो पूछा जा रहा है।
तो सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट की अगर बात करें, अब अगर मैं यहाँ पे सर के आंसर से टो करूँ, आपके लिए बहुत ऑब्वियस था क्योंकि आप डॉक्टर हो, एमबीबीएस किया तो मेडिकल साइंसेज ही लूँ मतलब, लेकिन आपके साथ जो बाकी आज की जनरेशन आपको देख रही है उनको आप कैसे समझाओगे? सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट कई बारी मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है सबके लिए।
आप इसके बारे में क्या बताओगे?
आ, मैं कहूँगा कि आ, सबसे पहले आपको अपनी ग्रेजुएशन का जो सब्जेक्ट है, अगर आप उसमें अच्छा परफॉर्म किए हैं और आपको लगता है कि पूरा कॉन्फिडेंस है कि आप उसमें आगे भी सिविल सर्विसेज परीक्षा में अच्छा कर सकते हैं, तो फर्स्ट प्रेफरेंस तो मैं ग्रेजुएशन सब्जेक्ट को ही कहूँगा।
हम्म हम्म
लेकिन आ, इसके अलावा भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं और बहुत स्टूडेंट्स अपने ग्रेजुएशन सब्जेक्ट के अलावा सब्जेक्ट्स लेते हैं, बट डेफिनेटली आपका इंटरेस्ट होना चाहिए।
हम्म
तो उस सब्जेक्ट के बारे में पहले अच्छे से जान लीजिए, उसको सिलेबस समझ लीजिए उसका कि क्या क्या उसमें पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं, क्या नहीं पढ़ना है, कौन सी बुक्स पढ़नी है, कितना समय लगेगा, अपने सीनियर से और गाइडेंस ले लीजिए और फिर फाइनल फैसला कीजिए कि अब मुझे ये सब्जेक्ट में पूरे तरीके से तैयारी करनी है।
हम्म। तो अभिषेक, ज़ाहिर तौर पे जो बातें आप हमें बता रहे हैं उससे कई सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर जो आपको आज देख रहे हैं वो इंस्पिरेशन ले रहे होंगे, प्रेरणा ले रहे होंगे। अभिषेक से उनकी सक्सेस स्टोरी के बारे में हम आगे और भी जानेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
मिलिए सिविल सेवा परीक्षा के सफल परीक्षार्थियों से और जानें उनकी सफलता के राज success speaks के साथ। हर मंगलवार सुबह 9 बजे डीडी नेशनल पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम success speaks. आइए अपनी वार्तालाप को आगे बढ़ाते हैं।
अब ये एक जो प्रिपरेशन के लिए जो इम्पोर्टेंट स्टेज आता है प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। अभी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन आने वाला है, राइट? और आपका भी पहले अटैम्प्ट में प्री नहीं हुआ, फिर आपने सेकेंड अटैम्प्ट में अपने प्री क्वालिफाई किया, राइट? उस बार आपका फिर मेंस नहीं हुआ, थर्ड अटैम्प्ट में आपने प्री क्वालिफाई की, मेंस की और क्वालिफाई करके आप आज ऑफिसर बन के बैठे हुए हैं और आप इस बार जो है आप फिर से एग्जाम दे करके प्रॉपर आईएएस बनना चाहते हैं।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो आपने कम से कम तीन बार तो प्री क्वालिफाई किया और एक बार नहीं किया।
जी सर।
तो एक ये बहुत बड़ी एक रुकावट होती है किसी कैंडिडेट के लिए कि प्री ना हो।
जी सर।
तो आप क्या सलाह देना चाहेंगे उन कैंडिडेट्स के लिए जो पहली बार प्री देने जा रहे हैं?
जी सर।
राइट। हम्म
सर मेरी ये सलाह है कि प्री को सबसे पहले तो लाइटली बिल्कुल मत लें।
हम्म
बहुत लोग सोचते हैं कि मेंस के हिसाब से ही तैयारी शुरू कर दें पहले ही और प्री को निगलेक्ट कर देते हैं, पर ये याद रखें कि प्री क्वालिफाई किए बिना आप मेंस लिख भी नहीं सकते हैं, तो इसलिए प्री पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है।
उसके लिए मैं कहूँगा कि टेस्ट देना, जो एमसीक्यू पैटर्न के जो जैसा UPSC का पैटर्न है उसके टेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है। आप टेक्स्ट बुक तो पढ़ते रहेंगे, लेकिन अगर आप टेक्स्ट बुक पढ़े और आपने एमसीक्यूज प्रैक्टिस नहीं किए तो आप फाइनल एग्जाम में ऐसा आपको बहुत अनफेमिलियर लगेगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप कम से कम मेरी राय में तीस टेस्ट प्रीलिम से पहले ज़रूर दें। आप अच्छी कोचिंग एकेडमी से ले सकते हैं और जैसे आपके मार्गदर्शन में जो है टेस्ट सीरीज़ लगवा सकते हैं, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आपको ऑल इंडिया रैंकिंग पता चलती है, कैसी आपकी तैयारी है, और फिर उस टेस्ट में देने के बाद जो आपके गलत आंसर्स हैं उनको डेफिनेटली अच्छे से देख लें, क्योंकि वो आंसर आप दोबारा रिपीट करेंगे। अगर आप दोबारा टेस्ट देंगे फिर वही गलतियां होंगी।
तो फिर
तो वो पैटर्न को रिकग्नाइज करना बहुत ज़रूरी है। उन गलतियों को लेकर उन गलतियों को भी एक रजिस्टर में लिख लीजिए कि ये गलती की थी और ये उसका सही जवाब है, और जब आप उसको फाइनल रिवाइज करेंगे उस रजिस्टर को तो फिर आप नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करेंगे।
अब प्रीलिम्स में चूँकि सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा है और आजकल सारा खेल जो है जनरल स्टडीज़ के ऊपर चला है, राइट, तो जनरल स्टडीज़ की तैयारी के बारे में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि एक अच्छी होल्ड हो जाए और प्री में कोई डाउट ना रहे?
सर सबसे पहले तो जो कोर बुक्स मैं कहूँगा, जो मेन बुक्स हैं, स्टैंडर्ड बुक्स हैं, उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है प्री के लिए। और इसमें पॉलिटी की बुक्स हैं, इकोनॉमी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, जो भी इनकी स्टैंडर्ड बुक्स हैं वो ज़रूर पढ़नी चाहिए सबसे पहले। न्यूज़पेपर, क्योंकि आजकल पेपर करंट अफेयर बेस्ड बहुत आ रहा है, तो इवन प्रीलिम्स में भी करंट अफेयर्स के बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए न्यूज़पेपर रेगुलरली और साथ में कोर टेक्स्ट बुक और कम से कम तीस टेस्ट एमसीक्यू देना, ये मेरे हिसाब से अगर कर लिया तो प्रीलिम में एक सौ बीस से ऊपर स्कोर तो बड़ी आसानी से आ ही जाए।
प्रिपरेशन के दौरान में जो स्टूडेंट तैयारी करते हैं, प्री और मेंस ये दोनों को बैलेंस करना, राइट, तो कई लोग के दिमाग में होता है कि पहले हम मेंस की तैयारी करें फिर प्री करें, कभी आता है सिर्फ प्री के करें फिर मेंस करें, और जो हम एडवाइस कर रहे होते हैं कि आप प्री और मेंस दोनों को साथ लेकर के चलें, तो आपकी अपनी एक्सपीरियंस क्या रही इस बारे में?
जी सर, आ, मैं ये कहूँगा कि क्योंकि एग्ज़ाम में इतना सिलेबस है तो कम से कम एक साल का समय लगभग मेरे हिसाब से इसको चाहिए। तो उसमें आप ऐसे कर सकते हैं कि आप मेंस का सिलेबस तो सबसे पहले याद कर ही लें और प्रीलिम का भी, और स्टार्टिंग आप पहले जब स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स पढ़ेंगे तो साथ साथ आप मेंस को भी थोड़ा सा ध्यान में रखें, क्योंकि तब आपके पास प्रीलिम्स के लिए अभी काफ़ी टाइम है। उस समय आप टेस्ट जो है वो नहीं भी दे सकते, थोड़ा रुक के शुरू कर सकते हैं। तो जैसे ही लेकिन आप प्री के नज़दीक आते हैं, I would say लगभग करीबन दो महीने पहले प्री के, आप तब टेस्ट सीरीज़ पर जोर ज़्यादा दे दें और प्री की तरफ तब तैयारी को ज़्यादा मोड़ दें। लेकिन उससे पहले आप मेंस का भी पूरा पूरा ख्याल ख्याल रखें, एक अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट से टेस्ट सीरीज़ ज़रूर लगवाएं, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा गाइडेंस बहुत मिलती है, वरना पता नहीं चलता। और फिर वहाँ से आंसर्स लिखें, आंसर्स पे फीडबैक।
अब इसमें अभिषेक मैटर ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हमें हमें और आपको भी वॉच कर रहे होंगे, उनके दिमाग में जो लोग पहली बार फॉर्म भर रहे हैं और अभी तक उन्होंने प्री की तैयारी शुरू नहीं की होगी, चूँकि अभी UPSC का फॉर्म फिलअप करने का भी प्रोसेस चल रहा है, तो उनके दिमाग में ये सवाल चल रहा होगा कि भाई क्या हम इस बार प्री क्वालिफाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है पिछले बार यहाँ एक कैंडिडेट जिन सूरज है उनका हम इंटरव्यू जब ले रहे थे तो उसको उन्होंने तैयारी तीन महीने पहले शुरू की और उनका भी आईआरएस में हो गया, सिलेक्शन हो गया, और इस बार फिर से वो इंटरव्यू देने जा रहे हैं और प्रॉपर ias के लिए तैयारी कर रहे हैं।
जी सर। जी सर।
तो यदि नहीं भी तैयारी किया है लोगों ने अभी तक में, तो अभी भी जो टाइम है प्री के लिए ज़्यादा कम नहीं है। तो इसमें अभी फोकस स्पेशली उन लोगों को जिन्होंने अभी तक तैयारी मेंस की नहीं की है। आइडियल कंडीशन है कि मेंस की तैयारी हो जानी चाहिए थी, नहीं हुई है तो प्री की तैयारी अभी ज़रूर करें। लेकिन प्री की तैयारी के दौरान में जो जीएस पढ़ रहे हैं या सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, पिछले साल के क्वेश्चन देखें, टेस्ट सीरीज करें और साथ साथ थोड़ा मेंस के क्वेश्चन को भी कम से कम देखते रहें, उससे आइडिया लगेगा।
जी सर।
और प्री के तुरंत बाद जो है वो रिजल्ट का इंतज़ार ना करें और इमीडिएटली मेंस के लिए सीरियसली प्रिपरेशन कर दें, तो अभी भी उनके एग्जामिनेशन में सफल हो सकते हैं और बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन इसके बाद होता रहा और अभी भी होगा, राइट। अब थोड़ी सी चर्चा हम करते हैं मेंस की, कि मेंस के एग्जामिनेशन की जो तैयारी है, चूँकि पूरे प्रोसेस के अंदर में, तो इसमें कई पेपर हैं, सब्जेक्ट का नेचर डिवाइड है, तो उसमें से एसे जो है की तैयारी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जो आपने किया?
जी सर, ऐसे के लिए आ, मैं हफ्ते में एक ऐसे ज़रूर लिखता था और मैं खुद या अपने किसी टीचर से उसको इवेल्युएट कराता था। तो I think मेरे हिसाब से ऐसे के लिए आप रेगुलर लिखना शुरू करें। आ, कई लोगों को बहुत ये शुरुआत करने में ही झिझक होती है कि मैं ऐसे कैसे लिखूंगा, मैं अच्छा नहीं लिख पाता, बट बिना किसी एक पहले प्री कंसेप्शन के, पहले कुछ सोचे बिना आप कुछ ना कुछ लिखना ज़रूर, कोई भी टॉपिक ले लें और उस पर ज़रूर लिखें।
ऑप्शनल की तैयारी के बारे में थोड़ी प्रकाश डालिए कि जीएस और ऑप्शनल दोनों को कैसे बैलेंस करें, ये स्टूडेंट के दिमाग में एक क्वेश्चन होता है।
जी, ऑप्शनल्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मार्क्स स्कोरिंग है। एक अच्छा टारगेट जो है वो टू फिफ्टी प्लस मार्क्स का आपको रखना चाहिए आउट ऑफ फाइव हंड्रेड हर कैंडिडेट को, और इसके लिए ऑप्शनल को ज़्यादा टाइम देना जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। और आप जो भी ऑप्शनल आप लेते हैं उसको आप पूरा इन डेप्थ स्टडी कीजिए। सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑप्शनल बहुत वाइड सब्जेक्ट हो सकता है, लेकिन UPSC ने उसको काफ़ी एक स्पेसिफाइड और एक बड़ा ही जो सिलेबस है बहुत ही एक पर्टिकुलर सिलेबस है, आप उसके हिसाब से इसको पढ़ें। और कम से कम मैं कहूँगा कि तीस से चालीस परसेंट टाइम आपकी प्रिपरेशन का मेरे हिसाब से जो है वो ऑप्शनल की तरफ जाना चाहिए।
अभिषेक, आपने इंटरव्यू पहले भी दी है, इस बार भी आप देने जा रहे हैं। सिविल सर्विसेज पर्सनालिटी टेस्ट जिसको कहते हैं, इसमें आपका क्या अनुभव रहा पिछले का, वो बताइए, कैसा, किस, क्या टेस्ट किया जाता है उसमें?
सर, इसमें तो कैंडिडेट की पर्सनैलिटी पर फोकस रहता है, वो कितना ऑनेस्ट है, उसकी इंटेग्रिटी, वो कितनी सच्चाई से, कन्विक्शन से अपनी बात कहना चाह रहा है। तो इसमें नॉलेज का पार्ट तो ऑलरेडी टेस्टेड है, क्योंकि अगर आप इंटरव्यू में पहुंचे तो आप प्री और मेंस तो क्लियर करके ही पहुंचे हैं। तो उनका फोकस रहता है कि आप कैसे एक अच्छी कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं उनके साथ, कैसे सच्चाई से आप अपना स्टैंड प्रेजेंट कर सकते हैं, मुद्दों को आपको कितनी गहराई से आपको उसकी जानकारी है, तो ये सब बातें कैंडिडेट के बारे में देखी जाती हैं। और अगर कैंडिडेट पूरी सच्चाई से जो आंसर करेगा तो डेफिनेटली उसमें अच्छे मार्क्स प्राप्त किए जा सकते
तो अभिषेक, आपको जानकर, आपकी बातें सुनकर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि आज इंस्पिरेशन ले रहे होंगे आपकी कहानी सुनकर। अभिषेक के बारे में हम आगे और भी जानेंगे, इनकी सक्सेस स्टोरी के कुछ और पहलुओं को हम छुएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
मिलिए सिविल सेवा परीक्षा के सफल परीक्षार्थियों से और जानें उनकी सफलता के राज success speaks के साथ। हर मंगलवार सुबह 9 बजे डीडी नेशनल पर।
और success speaks में अब हम रुख करेंगे देश भर से आए उन छात्रों का जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आइए उनका रुख करते हैं। आप सबके मन में भी कई ऐसे सवाल होंगे जो कि आप यहाँ पर अभिषेक और आ, मिस्टर मिश्रा से पूछना चाहेंगे। तो क्या सवाल हैं आपके?
सर मेरा नाम दिव्येंदु द्विवेदी है, मैं रीवा मध्य प्रदेश से हूँ। सर मेरा सवाल ये है कि तैयारी करने के दौरान ऐसा होता है कि इंसान हमेशा मनवांछित परिणाम की कल्पना करता है, तो क्या तैयारी करने के दौरान ऐसी चीज़ों के बारे में सोचना या कल्पना करना कि हम करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, तो क्या कल्पना करना उचित रहेगा या नहीं करेगा, क्योंकि इससे आदमी भटकता भी है।
हैं। जी, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि ऐसा होगा या मैं कर पाऊँगा कि नहीं। ऐसे थॉट्स आना नेचुरल है। आ, हर किसी को लगता है कि पता नहीं एग्ज़ाम हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, बट आपको अपना फोकस मेंटेन करके रखना है। और यहीं पर आपका, आपकी फैमिली का, आपके टीचर्स का, आपके फ्रेंड्स का यहाँ पर सबसे ज़्यादा रोल है। आप उनसे बात करें, आप बीच में एग्ज़ाम की पढ़ाई से ब्रेक लेने के लिए मूवीज़ देख लें, म्यूज़िक सुन लें, क्रिकेट खेल लें, कोई स्पोर्ट जो आप खेलते हैं वो खेल लें, और अपना ध्यान जो है वो मेन फोकस आप पढ़ाई पर रखें, लेकिन साथ साथ एकदम आइसोलेशन में जाकर पढ़ाई मत करें।
मेरा नाम सचिन पाटिल है और मैं इंदौर मध्य प्रदेश का रहने वाला हूँ।
सर मेरा प्रश्न आपसे ये है कि हमेशा मोटिवेट रहने का क्या तरीका है? जब किसी मॉक टेस्ट में आपके कम मार्क्स आते हैं तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं एकदम से, तो सर उसका क्या तरीका है हमेशा अपने माइंड को एकदम बूस्टअप रखें?
देखिए, मोटिवेशन का जो बेसिक फार्मूला है कि हम अपने आप से रोज़ क्या बात करते हैं, उससे इंसान या तो डिमोटिवेटेड होता है या मोटिवेटेड होता है। सबसे ज़्यादा इंसान खुद से बात करता है। तो सबसे पहले आप हमेशा हैबिट डालिए कि अपने आप से पॉजिटिव नोट में बात करिए, कि कहिए कि मेरा हो जाएगा, मैं सेलेक्ट होऊंगा, मैं एक ऑफिसर बनूंगा, I will succeed, I will do it. ये ये आपको मन में एक अपने अंदर को समझाना होता है। सबसे इसमें जो थ्री इडियट्स में जो ऐसे एक आमिर खान कहता है ना कि ऑल इज़ वेल, मतलब ऑल इज़ वेल, तो अपने दिल को समझाना कि सब कुछ ठीक है। जब इंसान समझाता है तो सब कुछ उसका सही लेता है। उसके साथ साथ अपने लक्ष्य पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि भाई जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ, कोई भी सफ़र आराम से तो ख़त्म होता नहीं है, कुछ टिकट जो भी कठिनाई आ रही है सामने, उसमें जब ये चॉइस देंगे कि क्यों मैं कर रहा हूँ, नहीं करना चाहिए, इतना तकलीफ उठाओ, तब आप डिमोटिवेट हो गए। लेकिन जब ये समझोगे कि ये मेरी चुनौती है और मैं एक बड़ी मंजिल की ओर जा रहा हूँ और मुझे ये करना है और ये चुनौती इसी के लिए तो आ रही है, तो फिर आप मोटिवेटेड भी रहेंगे। इसलिए जहाँ तक टेस्ट सीरीज़ को अटेम्प्ट करने के बाद नंबर कम आते हैं और फिर आप डिमोटिवेट होते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत बार देखा गया कि टेस्ट सीरीज में किसी कम नंबर आ रहे हैं, वो जाकर के फाइनल में सिलेक्शन बहुत अच्छा हो जाता है। ये तो एक प्रोसेस है, कभी कम आएंगे कभी ज़्यादा आएंगे, आप उसको करेक्ट कीजिए, कम आए तो क्यों कम आए, आप फिर थोड़ा और मेहनत कीजिए। जितना ज़्यादा आप आगे मेहनत करते जाएंगे उतना ही आप आगे ग्रो करते जाएंगे।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि पिछले कुछ समय से देखा गया है कि हिंदी माध्यम वालों का रिजल्ट थोड़ा डाउन गया है, तो इससे कई बार सर होता है कि हमें थोड़ी मनोबल हमारा गिरता है कि हमारा रिजल्ट थोड़ा डाउन गया है, तो इसके लिए सर क्या?
जी, ये कहना गलत है कि हिंदी माध्यम वालों को शायद कोई डिसएडवांटेज है या कुछ है। हिंदी माध्यम वाले भी बहुत अच्छा रैंक लेकर आए हैं। यदि आप पिछले साल का रिज़ल्ट देख लें या पहले देख लें तो आप बहुत अच्छा रिज़ल्ट उसमें ला सकते हैं हिंदी माध्यम में भी। बट ये है कि आपको अपनी मेहनत पर जो है फोकस रखना पड़ेगा। जो फैक्टर आपके कंट्रोल में नहीं है, कई बार लोग कहते हैं कि इंटरव्यू में बोर्ड कौन सा आएगा, कैसे चेकिंग होगी, क्या चेकिंग ठीक होगी, मेरा पेपर में ऐसा तो नहीं हो गया, तो ये सब फैक्टर्स के बारे में बिना सोचे आपको अपने लक्ष्य की तरफ पूरा पूरा फोकस रखना है।
तो अभिषेक, बहुत अच्छा लगा आपको जानना और आपको सुनकर अभी से ही लग रहा है कि हम एक भावी ऑफिसर से बात कर रहे हैं और जो कि अपने काम के प्रति काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। आज जितने भी बच्चों ने, दर्शकों ने आपको देखा, वो ज़रूर आपसे कहीं ना कहीं इंस्पायर हुए होंगे। आपने समय निकाला, हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपके आगे फ्यूचर के लिए all the very best to you. Mister Mishra, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे, आपने अपना कीमती समय निकाला और ज़रूर आज यहाँ पे एक बार फिर से सभी सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स जो हैं वो कोई गुरु मंत्र या एक टिप आपसे ज़रूर लेके जा रहे होंगे जो कि उनकी लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो success speaks के इस एपिसोड में इतना ही। अगले बार फिर से मुलाकात होगी एक और नई सक्सेस स्टोरी के साथ। देखते रहिए, बिल्कुल ना भूलिए, success speaks.